आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स थोड़ा कीमती समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, सरसों के तेल में थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिलाकर हल्का गर्म कर लें, फिर इस पेस्ट को दांतों पर लगाएं। एंटीसेप्टिक गुण वाली हल्दी आपके दांतों का दर्द दूर करने में मदद करती है। नंबर दो, अगर आप पेट दर्द से परेशान रहते हैं या फिर आपको डाइजेशन से जुड़ी प्रॉब्लम रहती है तो रोज़ाना एक अमरूद खाना शुरू कर दें। इससे आपका डाइजेशन बेहतर होगा, साथ ही इससे सुबह के समय पेट भी आसानी से साफ हो जाता है। नंबर तीन, अगर पेट में केचुए या कीड़े हैं तो सेम के पत्तों के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर पीने से केचुए और कीड़े तीन चार दिन में बाहर निकल जाते हैं। नंबर चार, मुंह से प्याज या लहसुन की बदबू दूर करने के लिए ग्रीन टी पीना सबसे अच्छा उपाय होता है। नंबर पाँच, काली ओठों को गुलाबी करने के लिए मक्खन में थोड़ा सा केसर मिलाकर रोज़ाना ओठों पर लगाएं। नंबर छः, खुजली होने पर फिटकरी के पानी से खुजली की जगह धोकर साफ करें। उस पर कपूर को नारियल के तेल में मिलाकर लगाएं, लाभ होगा। नंबर सात, मछली का सेवन करने से आईक्यू लेवल बढ़ता है। नंबर आठ, सूखे आंवला को पानी में उबालें। इस पानी को इतना उबालें कि वह आधा रह जाए। अब इसमें मेहंदी और नींबू का रस मिलाकर बालों पर लगाएं। ऐसा करने से आज समय बालों का सफ़ेद होना बंद हो जाता है। नंबर नौ, तेज सिर दर्द से राहत पाने के लिए सेब को छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें और इसमें एक चुटकी नमक मिलाकर सुबह खाली पेट खाएं। नंबर दस, पुदीने की चाय में दो चुटकी भर नमक मिलाकर पीने से तेज खांसी से भी राहत मिलती है। नंबर ग्यारह, खांसी से राहत पाने के लिए गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं। नंबर बारह, आटे के डिब्बे में तेज पत्ता रखने से आटा नमी से मुक्त रहता है और जल्दी खराब नहीं होता। नंबर तेरह, अगर आप अपने बालों को जल्दी लंबा बनाना चाहती हैं तो बेहतर होगा कि बालों में नारियल या जैतून के तेल की मसाज करें। नंबर चौदह, अनार का जूस पीने से भूख ना लगने की बीमारी दूर होती है। नंबर पंद्रह, नींबू के रस में थोड़ा सा नमक मिलाकर नहाने से सुंदरता बढ़ती है और त्वचा का रंग निखरता है। नंबर सोलह, अनार को सुबह खाना चाहिए। सुबह खाने से शरीर में एनर्जी बनी रहती है। नंबर सत्रह, पपीते को सुबह नाश्ते के बाद और दोपहर को लंच से पहले खाना चाहिए। नंबर अठारह, बैगन में कैंसर से लड़ने वाले कंपाउंड भी पाए जाते हैं। बैगन के सेवन से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। साथ ही बैगन आँखों की रोशनी को बढ़ाने में मददगार है। वहीं बैगन ब्लड शुगर लेवल भी कम कर सकता है। नंबर उन्नीस, रोजाना सुबह दूध के साथ आंवला खाने से हाई ब्लड प्रेशर से राहत मिलता है। नंबर बीस, यदि दो बर्तन आपस में फंस गए हों तो जहां से वो फंसे हैं वहां पर थोड़ा सा तेल लगा दीजिए। आधे घंटे बाद थोड़ा सा घुमाने से ही निकल जाएंगे। नंबर इक्कीस, टमाटर के रस को सोंठ मिलाकर पीने से गठिया का रोग ठीक होता है। नंबर बाईस, हफ्ते में तीन दिन लगा लो, कितनी भी पुरानी टेनिंग हो दूर हो जाएगी। थोड़ी सी टमाटर प्यूरी में एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, दो चम्मच चावल आटा, दो चम्मच दही मिलाकर पंद्रह मिनट तक लगाने के बाद धो लेना है। नंबर तेईस, बाजरे की रोटी खाने से जोड़ों के दर्द से आराम मिलता है। नंबर चौबीस, प्रतिदिन गर्म पानी में नींबू और शहद मिलाकर खाली पेट पीने से मोटापा दूर होता है। नंबर पच्चीस, अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो रोज़ाना सुबह एक गिलास पानी में दो चम्मच चीनी, एक चुटकी काला नमक और आधा नींबू निचोड़कर पीने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है। नंबर छब्बीस, चीनी या गुड़ को चींटियों से बचाने के लिए इसके डिब्बे में चार से पाँच लौंग डालकर रखें। नंबर सत्ताईस, अगर आपका बीपी हाई है तो हर रोज़ एक गाजर खाना चाहिए। गाजर में पोटेशियम की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है जो बीपी बैलेंस करने का काम करती है। साथ ही यह शरीर में सोडियम का लेवल बैलेंस करता है जिससे बीपी कंट्रोल में रहता है। दिल को हेल्दी रखने में गाजर काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। नंबर अट्ठाईस, सोने से पहले वैसलीन में विटामिन ई का कैप्सूल मिलाकर चेहरे पर लगाएं, चेहरा हद से ज़्यादा ग्लो करता है। नंबर उनतीस, पीरियड्स के दर्द से निजात पाने के लिए ठंडा पानी में दो से तीन बूंद नींबू निचोड़कर पीने से आराम मिलता है। नंबर तीस, लोहे के किसी चीज़ या फिर चाकू पर यदि जंग लग गई हो तो उस पर प्याज को काटकर रगड़ दीजिए, जंग निकल जाएगा। नंबर इकतीस, खजूर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं और साथ ही जोड़ों के दर्द से भी छुटकारा मिलता है। नंबर बत्तीस, अगर किसी को डेंगू बुखार हो जाए तो उसको पपीते के पेड़ के पत्तों का रस पीना चाहिए, इससे वह जल्दी स्वस्थ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारी यह वीडियो समान जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो आप सबसे पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएं। फ्रेंड्स, हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।